जब भी कोई कारिक्रम होगा या कहीं भी कोई सामुईक देशना होगी या बुद्ध के किसी भी सुत्त के वारें बात होगी और संगत बैठेगी यानि कि जब भी लोग संगती में संग गीत गाएंगे तो सबसे पहले वहाँ कारिक्रम को आरहम करने से पहले त्री सरन और पंच सील मांगा जाता है ती सरन और पंच सील जो लिया जाता है वो रुक्वेस्ट पर मिलता है या आचना पर मिलता है जब तक आप राथा नहीं करेंगे कोई भी भिक्कुई या भिक्कुणी या आचरि है क्योंकि बिना मांगे सिक्षा नहीं दी जाती सिक्षा अगर आप मांगेंगे नहीं तो इसका मतलब सिक्षा को मांगने की आपके जिग्यासा नहीं है तो आप उसको गर्ण भी नहीं कर पाएंगे सीख भी नहीं पाएंगे इसलिए जो सिक्षा है जो सिक्षा है वो मांगने पर ही दी जाती है एक बात ये भी तह है कि भगनवान बुद्ध ने जो नियम और पधती बनाए बाद में कुछ लोगों ने उसको बौद धर्म के नाम से मशूर करने का ख्याती करने का या चावतर फिलाने काम किया बौद धर्म के नाम तो कोई ना कोई देना था तो इसको बौद धर्म या बुद्ध का धर्म या बौध ही करके नाम दिया गया मगर यहां यह इसपष्ट है कि जैसे और रिलीजिन होते हैं उस तरह का यह रिलीजिन नहीं है एक तो इसमें गौड नहीं है जो ऐसा देके या कोई साहता देके या किसी को अबलाइज करके ये नहीं दिया जाता ऐसा नहीं है कि कभी कोई भिकू या भिकुणी आपकी मदद करे और मदद करने के बाद कहे कि मैंने तुम्हारी मदद की है आप तुम्हें काम करो ये जो बौध का पदती है अपने जीवन मे चलता है यह ने सरगिक है प्राकरतिक है नेचरल है इसलिए यह हमेंसा रहता है तो याचना करने का एक standard format पाली के अंदर बनाया हुआ है वैसे तो आप याचना किसी भी तरह से कर सकते हैं प्राथना किसी भी तरह से कर सकते हैं किसी भी तरह से कर सकते हैं मगर पाली में सबसे पहले भंते से पूछा जाता है ओकास एहंग भंते तो ओकास एहंग भंते का मतलब है ओकास का मतलब है कि भंते अगर आपके पास समय है तो हमें थोड़ा सा दीजिए या थोड़ा जगे दीजिए या थोड़ा मौका दीजिए एंग, बंते का मतलब है मुझे बंते या बिक्कु जो भी है तीसर अरनेट से है पंच सीलंग तीन सारन के साथ साथ तीसर में धंमांग याचामी अनुग हंक तवा सीलंग देत में बंते तीस रनेंड से पन्सील का मतलब है कि पन्सील के साथ तीस रनेंड धंमं याचामी और धरमकी मैं पराथना करता हूँ अनुगहं कतवा का मतलब है कि मुझे अनुग्रहत कीजिए अनुग्रहत कतवा सीलंग देत में सील देकर भनते मुझे सील देकर 30 रण के साथ में 5 सील दीजिए धम के अनुसार मैं याशना करता हूँ और मुझे अनुग्रहत कीजिए ऐसा वो बोलते हैं फिर वो दुतियम्पी बोलते हैं, दुतियम्पी का मतलब है दुतिय और अपी, अपी माने भी होता है, दुतियमाने दोबारा, दोबारा भी वो यही बात कहेंगे, बनते आप मुझे तीन सरण के साथ में पंसील दे कर अनुगरिध कीजिए, धम के अनुसार, मैं इसकी प्र अनुग्रहित कीजिए धर्म के नुसार मैं आप से प्रातना करता हूं रुक्ष करता हुं याजना करता हूं तब भन्ते कहते हैं कि जैसा मैं कहता हूं आप वैसा कहें वो बोलते हैं अरहतो सम्मासम बुद्धसे तीन वार इसको बोलते हैं तीन वार का मतलब है एक वार मन से एक वार बचन से और एक वार कम उसे नमो तस्य का मतलब है नमो माने होता है कि नमस्कार करता हूँ, नम्र होता हूँ, जुगता हूँ नमो तस्य तस्य का मतलब है उनके लिए नमो तस्य भगवतो यानि कि उनके लिए जो भगवत है भगवत का मतलब जिन्होंने सारे के सारे राग और दुएस को भगन किया हुआ है अरहतों का मतलब है अर माने जो होता है वो तिलिया होती है अरहत माने होता है उनको खतम करना राग और दुएस की जो तिलिया है जो जीते जीख खतम कर देते हैं उनको अरहत बोलते है यानि अब उनके अंदर न राग है न दुए से तो अरह तो उनको नमस्कार करता हूँ जो सम्मा सम्म बुद्धस से जो सम्मा सम्मा का मतलब सम्मयक है बिल्कुल राइट है पॉजिटिव है सम्माने बरावर है पूरे है और बुद्ध है यानि कि जो बुद्ध हैं जिनको बोधी प्राप्त हो गई है जो पूरे हैं और जो सही हैं मैं उनको नमस्कार करता हूँ तीन वार उसके बाद में फिर बंदना होती है उसके बाद में फिर जो थ्री जैमसे वो होते हैं और ये सारा काइक्रम प्रकार चलता है धन्यवाद प्रकार चलता है